हेलो गाइज, मैं हूं मदन और आज हम करने वाले हैं नाइट्रिक एसिड के साथ एक्सपेरिमेंट जो कि बहुत डेंजरस होने वाला है। और हमारे पास है ताला और ताला को डालने वाले एसिड में देखते हैं ताला और एसिड का रिएक्शन क्या होता है, लॉक खुल पाता है या नहीं। और पाँच रुपये का सिक्का भी हम एसिड में डाल कर देखेंगे कि पाँच रुपये का सिक्का बचता है या नहीं। सबसे ज़रूरी बात ये, पाँच रुपये का सिक्का उसको देखते हैं नाइट्रिक एसिड में गलता है या बचता है। तो गाइस ये है हमारे पास दो बीकर और इसी में हम डालने वाले हैं नाइट्रिक एसिड को, जो ये है हमारे पास नाइट्रिक एसिड और ये पाँच रुपये का सिक्का। पहले इसी को ट्राई करते हैं और देखते हैं ये सिक्का बचता है या गल जाता है। और ये है ताला, जो ताला आप लोगों को दिखाते हैं ठीक ठाक है। लॉक, ये लॉक खुल गया, अब इसको लॉक करते हैं। ये लॉक भी हो गया, मतलब ताला ठीक ठाक है। और उसको बाद ताला ठीक ठाक है और नाइट्रिक एसिड में रखने के बाद क्या हालत होता है इस ताले को आप लोगों को दिखाएंगे। तब तक हम अपना ग्लव्स पहन लेते हैं। तो गाइज हम फाइनली तैयार हो चुके हैं नाइट्रिक एसिड को डालने के लिए। गाइज थोड़ा ही निकालते हैं पहले, पाँच रुपये का सिक्का ही डालना है तो। गाइज नाइट्रिक एसिड जब हम डालेंगे बीकर में तो इसमें से गैस निकल रहा है। अब इसको सिक्का डाल कर देखते हैं जो क्या होता है। ये काफ़ी डेंजरस होता है, आप लोग अपने घर पे ट्राई करने की कोशिश ना करें और इसको हम लोग बड़े सावधानी से करते हैं। तो चलिए अब पाँच रुपये का सिक्का को हम इसमें डाल कर देखते हैं क्या हालत होता है इसमें। गाइस देखो कलर चेंज हो गया अभी ही। थोड़ा देर देखते वेट करते हैं क्या होता है इसका रिएक्शन। गाइस देखो इस तेजाब का वाइट कलर था और नीचे हरा हो गया, ऊपर रंगीन हो गया। और इसमें से कुछ गैस निकलती है, जो कौन सा गैस है मुझे पता नहीं, लेकिन गैस निकल रहा है। अब कलर देखिए गाइस पूरा कैसा हो गया। और नाइट्रिक एसिड में सिक्का डालने से देखो गाइस यही होता है। और इसके बाद देखते हैं सिक्का बचता है या नाइट्रिक एसिड। गाइस देखो इस बीकर में से कैसे धुआं निकल रहा है, जैसे पूरा ज़मीन ही पकड़ रहा है, जैसे इसमें कुछ भारी गैस निकलता है इसे और ज़मीन पकड़ता है। गाइस आमतौर पे धुआं का रंग होता है वो वाइट होता है और ये देखिए रंगीन है और इसमें से कुछ बदबू कर रहा है। गाइस अभी तक उबल रहा है, ये दो तीन मिनट हो गया फिर भी उबल रहा है। और इसको पाँच मिनट और छोड़ते हैं, उसके बाद देखेंगे इसमें से क्या निकलता है। इसमें क्या उबलना है थोड़ा थोड़ा कम हो रहा है और इसमें से गैस थोड़ा कम निकलता है। एक बार हिला कर देखते हैं।
गाइस ये गर्म हो चुका है और ये अभी भी उबल ही रहा है, तो इस, इसका मतलब इसमें कुछ अभी बचा है। गाइस ये जो धुआं है ना वाइट वाइट निकलता है, और आज हम लोग पहली बार देखे जो धुआं रंगीन निकल रहा है, ब्राउन कलर की धुआं निकल रहा है, वो भी रंगीन। और नीचे तो पूरा हरा हरा हो गया है। गाइस लगता है नीचे मिट्टी तेल है, ऐसा लग दिख रहा है। नाइट्रिक एसिड में पाँच रुपये का सिक्का डालने पर ये हालत। गाइस इसको तकरीबन पाँच मिनट से ज़्यादा हो गया और ये शांत ही नहीं हो रहा है, इसीलिए अभी इसको छोड़ते हैं, इसमें है कुछ, इसीलिए अभी इसको और देर छोड़ते हैं, उसके बाद देखेंगे। कैमरामैन थोड़ा ऊपर से दिखाओ तो इसमें कुछ बचा है या नहीं। गाइस देखो इसमें कुछ बचा है, हाँ है, अभी अभी रहने देते कुछ देर, कुछ देर इसको छोड़ देते हैं और फिर से थोड़ी देर के बाद देखते हैं इसको। गाइस आप लोग कमेंट करके बताओ ये पाँच रुपये का सिक्का बचेगा या गल जाएगा। गाइस ये बहुत देर से उबलता है, बहुत देर से, ये लगता है, है कुछ, इसको उबलने देते हैं अभी। गाइस देखो इस बीकर पे थोड़ा थोड़ा पानी लग गया है इस साइड से पूरे में, अब लगता है कुछ बचा है, अभी तक तो है थोड़ा कुछ है। गाइस देखो ये पूरा मिट्टी तेल के जैसा बन गया है। तो गाइस ये देखिए ये इस नाइट्रिक एसिड का कलर चेंज हो गया है जैसे मिट्टी की तेल जैसा। और इसमें कितना बचा है पाँच रुपये का सिक्का वो आपको हम लोग दिखाते हैं। तो निकालते हैं इसको और देखिए इसमें से कितना बचा है। गाइस हमने नाइट्रिक एसिड में से पाँच रुपये का सिक्का बाहर निकाल दिया है। आप लोग देखो पाँच रुपये का सिक्का का हालत यही है। गाइस इसको हम हाथ से नहीं छू सकते, इसे लकड़ी से छूना पड़ता है। और देखो आप गाइस यही है, इसको साफ़ करते हैं उसके बाद और आपको दिखाते हैं। गाइस देखो ये हमारा पाँच रुपये का सिक्का है और आप लोग बताओ पाँच रुपये का सिक्का अगर नाइट्रिक एसिड में पाँच रुपये का सिक्का डालने से क्या होता है। तो, तो गाइस यही है हमारा पाँच रुपये का सिक्का और पाँच रुपये का सिक्का नाइट्रिक एसिड में डालने से यही होता है। और इसमें कुछ नहीं बचा है, कुछ नहीं, बस एक पत्थर सा है। और पाँच मिनट इसको और छोड़ देते ना तो गाइस ये पूरा ख़त्म ही हो जाता है, लेकिन इसको हम लोग पहले ही बाहर निकाल दिया है इसलिए इतना बच गया है। और चलिए तब तक के लिए इतना ही, और दूसरा ecperiment स्टार्ट करते हैं जो है कि मेरे ताला के साथ। और ताला को रखते हैं नाइट्रिक एसिड में, कितना देर में वो गल जाता है या बचता है। गाइस ये है हमारा लॉक, सामने से देख लीजिए आप लोग, ये पूरा ठीक ठाक है और इसको आप लॉक करते हैं। गाइस ये लॉक भी हो चुका है। और इसको नाइट्रिक एसिड में डाल कर देखते हैं ये लॉक खुल पाता है या नहीं। ताला गाइस देख लो आप लोग, वही है सेम, देख लेना, कहीं हम लोग फेक वीडियो नहीं बनाते, हम लोग सही वीडियो बनाते हैं, इसलिए आप लोग को दिखाते हैं। तो चाबी को अलग रख। तो गाइस इस बीकर में कुछ अंदर कुछ कलर सा लगा हुआ है, इसलिए हम इस बीकर को साइड करते हैं और दूसरे बीकर में रखते हैं। तो गाइस ये है हमारा न्यू बीकर, इसमें अच्छे से दिखाई देगा, तो हम डालते हैं इसको।
गाइस देखो गैस निकल रहा है। इसमें तो ज़्यादा डालना है हम लोगों को, क्योंकि ताला को गलाना है। और देखते हैं ताला गल पाता है या नहीं। गाइस देखो हमने फाइनली 200 सौ ml nitric acid निकाल लिया है और इस लॉक को अब डालते हैं नाइट्रिक एसिड में और देखते हैं क्या होता है। तो डाल दे इसको। गाइस हमने फाइनली नाइट्रिक एसिड में ताला को डाल दिया है और देखो आप लोग क्या रिएक्शन करता है ये। गाइस इसका कलर चेंज हो रहा है ऊपर से कुछ। गाइस पूरा कलर चेंज हो गया। गाइस बहुत तेज़ी से उबल रहा है, आप लोग साउंड सुन सकते हो। गाइस बहुत डेंजरस Experiment है, आप लोग अपने घर पे ट्राई ना करें। गाइस हमने जब पाँच रुपये का सिक्का नाइट्रिक एसिड में डाला तो कम गैस निकल रहा था। अभी जो ताला में हम 200 सौ एम एल नाइट्रिक एसिड मिलाए तो देखिए कितना सारा गैस निकल रहा है और बहुत बहुत ज़्यादा धुआं निकल रहा है इसमें से। गाइस देखो हमारा बीकर का क्या हाल हो रहा है और ये देखो धुआं बहुत दूर तक फैल रहा है। और देखते हैं इसमें से ताला का क्या हालत होता है। कुछ देर दस मिनट के बाद देखते हैं। गाइस जो नाइट्रिक एसिड में पाँच रुपये का सिक्का हमने डाला था तो वो नीचे मिट्टी का तेल जैसा हो गया, इसमें कुछ रिएक्शन ही नहीं है पूरा, और इसमें बाहर ही निकल गया और गैस बन के सब उड़ रहा है। और इसमें कुछ और डालते हैं। गाइस देखो ताला तो बाहर आ गया और कलर इसका देखो आप कैसा हो गया है। गाइस नाइट्रिक एसिड में देखो ताला 200 सौ एम एल नाइट्रिक एसिड में ताला को कुछ नहीं हुआ है, मतलब पावरफुल ताला है, इसीलिए इसमें और एसिड डालते हैं और कुछ देर और रुकते हैं। गाइस हमने एसिड इसमें डाल रहे हैं और तो इतना और डाल दिया और इसको बंद करके थोड़ा देर साइड में रखते हैं। और ये बदबू भी करता है। गाइस ये फास्ट रिएक्शन नहीं करता, इसलिए एक, एक दो बार इसको हिलाते हैं। गाइस देखो ये इसके बाद कोई रिएक्शन नहीं करता है, लेकिन फिर भी रुकते हैं कुछ देर। बीकर पूरा गर्म हो चुका है। गाइस देखो ताला का क्या कलर हो गया, पूरा कलर ही ख़राब हो गया है, लेकिन फिर भी इसको थोड़ी देर के थोड़ी देर के लिए और छोड़ते हैं इसको। गाइस हमने 200 सौ एम एल नाइट्रिक एसिड पहले मिलाया था इसमें और वो ख़त्म हो चुका है, उसके बाद फिर से 200 सौ एम एल मिलाया है और उसके बाद अब कोई रिएक्शन नहीं हो रहा है, इसलिए हम इस ताला को निकालते हैं और देखते हैं इसका लॉक खुला है या नहीं। गाइस देखो ताला का पूरा कलर चेंज हो गया है ताला तो गर्म होगा, इसको साइड नीचे रखते हैं। गाइस इसको देखते हैं खुला है या अभी तक बंद ही है। गाइस इसमें अभी तक कुछ है। गाइस अभी ये लॉक ही है, इसमें क्या अंदर का सामान नहीं गला है। चाबी से खुल पाएगा? देखिए कुछ कोशिश करके देखते हैं ये चाबी से खुल पाता है। इसमें तो कुछ लगता ही नहीं जो बचा है। गाइस ये नहीं खुलने वाला है। गाइस ये ताला नहीं खुल रहा है। गाइस इसको आप धो कर लाते हैं और दिखाते हैं उसके बाद खुलता है या नहीं। गाइस ये फाइनली हम लोग साफ़ कर चुके हैं और इसमें देखिए कैसा लग गया है पूरा, जैसे कुछ दिनों से पानी में पड़ा हो वैसे हो गया है। गाइस ये ताला जो है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए ये नाइट्रिक एसिड में ख़राब नहीं हुआ है। और कम दाम वाले ताला रहता तो ख़राब हो चु हो जाता, जैसे पाँच रुपये का सिक्का गल गया, वैसे ये तो इसका कोई रिएक्शन ही नहीं है, ये खुल नहीं रहा है। तो यही हुआ हमारा नाइट्रिक एसिड में ताला को रखने का परिणाम। सो गाइज हमने पाँच रुपये का सिक्का को नाइट्रिक एसिड में रखा तो वो गल गया, और इस ताले को रखे हमने तो ये ताला नहीं गला। और ये कम दाम का ताला रहता तो गल जाता है, लेकिन ये हेवी ताला है इसलिए ये गल नहीं पाया नाइट्रिक एसिड में। तो ये ताला भी ठीक ठाक है और ख़राब नहीं, ज़्यादा ख़राब नहीं है, ये लॉक नहीं खुल रहा है लेकिन ज़्यादा ख़राब नहीं हुआ। तो गाइज इसके अंदर का जो पार्ट पुर्जा है वो ख़राब हो चुका है, लेकिन ये ऊपर का नहीं ख़राब हुआ है अभी तक, ये खुल ही नहीं रहा है। सो गाइज हमने फाइनली पाँच रुपये का सिक्का को गला दिया है और ताला को नहीं गला पाया, इसीलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।